है कि दोस्तो- आज हम जाने वाले हैं धनककडा वाटरफोल्स जो धरम-पूर के विल्सन हिल के पासमें ही आया हुआ है वाटरफोल्स यहां से देख रहे है कि पो यहां से देखिये नाँजार guit और अभी हम यहां पर है यह बढ़ा वाला है कि यह टान बढ़ा वाला है तो यह भी वाटरफॉक काफी बड़या बित्रा है और यह फोटो किछाते हुए यहां पर और भाई यहां पर भी आप इंजोई कर सकते हैं बड़ा है तो थोड़ा ट्रेकिंग है तो यहां पड़ेगा दरमपूर हमें भी जगा है तो यहां संकर दोध है कि इसको यहां से घूंके घूंके आते हैं तो वहां पर हीड़ भी दिखता है यहां से दुसरा भी वाटर फोल से पर एक जड़ विल्फुन के जो नीचे से यह जो खाट आता है वहां पर जाने वाला है यहां पर जाने वाला है कुछ इजन लोकेशन है इनके आजू-बाजु में ही यहां से आप पर देखें बहुत ही अच्छा नाजार है तो पहत्रीन विव है यहां से भी तो चलिए पर जाते हैं विल्फुन हील के आजू-बाजु में के एरिये में है बस हमार साथ जूड़े रहे है दोस्तों गाट के बाजु में एक चट यह जगा है इडन है मजा आता है यहां पर अभी जा रहे हैं वहां पर कि और आप देख सकते हो मेरे पिछे यह वाला लोकेसम और यह जो है एक जेट यह जो आपको गाट सेक्शन पूरू होता है थोड़े उपर आओगे तो यहां पर यह आपको नजारा देखने को मिलता है तो विल्फुन ही जाते पहले ही आपको ऐसे बहुत सारे इसे नजार देखने को मिलते हैं बहुत ही मज़ा आता है तो मेरे साथ जुड़े रहे आपको और दिखाऊंगा इसे नजारे चलिया आगे चलते हैं तो यहां से देखिए नजारा और अभी हम यहां पर है यह बड़ा वाला है यह टान बड़ा वाला है अभी हम यहां पर अभीनात दे जूड़ी हुई है तो वैसे तो मैंने पहले भी ये वीडियो रखा है तो वह आप देख ले ना और अभी उपर जाने वाला है वहाँ पर अभीनात देव के पास चले झार मने बंच मों देख अढे वग रखा है तो वहाँमा एन काहती हे वाला है ये तो वैसे सम्क्ERS States कि तु दोस्तों यहां से निकलते हैं हम सिध्धे संकर वाटरफल्स की तरफ जा रहा है और वहां से धनकड़ा वाटरफल्स के लिए जाएंगे तो समझ लो वो आजू बाजू में ही है बिलसन ही के बट पहले संकर वाटरफल्स जाएंगे बाद में वहाँ पर जाएंगे तो हमाँ साथ जूड़े रहे बस आपको बहतरी इन व्यू और नजारे मिलेंगे दोस्तो थोड़े ही दूर आते ही हमें ये नजारे देखने को मिला यहां से अभी थोड़ा जूम करता हूँ ये कुछ असा है वाटरफल्स है वहाँ पर लगता है बड़ा ही होगा आवाज सुना है रही है तो दोस्तो अभी फाइनली यहां पर पहुंच चुक है यह है संकर दोग और संकर वाटरफॉल्स तो यहां का कुछ बहतरी नजार आए ज्यादा पानी पढ़ रहा है अब भी आपको बताते हैं और आते जाते थोड़ा बहुत इडन वाटरफॉल्स भी है अब दोड़ी है यहां से एक किलोमेटर आगे से अभी चलके आये हैं और कुछ ऐसा भी तो नजार रहा है यहां से भी आप यह चुटा सा वाटरफॉल्स देखना को मुझे लागा और वहां पे भी है बट अभी यह फॉग आ चुका है आपको दीख रहा होगा अब अच्छा मैं जा रहा है यहां से भी और थोड़ा दूर जाके मैं बताता हूं आपको यह देखिए आप यहां से भी दोस्तों यह है एक जट संकर दोद के पहले ही आजाता है वो जो संकर वाटरफॉल्स है ना उसके पहले ही आजाता है तो यह देखी आप दूर से ही दीखी जाता है कि यहां पर वाटर पुल्स बड़ा है यह रहे चुटे-चुटे जरने यहां पर यह बड़ा वाला है यह है देखी आप थोड़ा जूम करते हैं यहां पर देख सकते हो बड़ा है दोस्तों आप संकर्द आते हो एक्चेट बाज में यह पहले ही आ जाता है यहां तक आने के लिए आपको 2-3 किलोमेटर कर तक आपको ट्रेकिंग करना पड़े गया यहां से देखिया और पूरा यह जो पहाड़ है यह वाटरफुल सी वाटरफुल से इसने सारे हैं क्या बताओं अभी आपको और मानों यहां पे जो आप मालसेजगाट पे नजारा देख रहते हो वैसे हो जाता है बट ज्यादा बारिस होती है तबी एसा देखने को मीता है कि बहुत वहाटरी नधर है आप यह सकते हो और आप एक बार आओ यहां पर यहां पे भी बहुत रहता है और वैसे तो हम पहले भी आ जुकी है यहांन बोर यहां पर आओ एक बार ढुट रहे से तीन किलोमेटर तक आपको चलना पड़ेगा हिसा ऐसा है इस दोस्तों इतना सारा एडवेंचर था और इतना ट्रेकिंग खतंनाग है अब यह पसी न बह रहा है मॉन्सुन है फिर भी ठंड लग रहे हैं क्या कर अब अब नीचे जाने वाले हैं दिखाएंगे आपको नजा रहे हैं कि अब है कि अब यहां पर आप अपने साथ है यह बहुत दूर से आया हुआ है स्टनिंग राइडर यो ब्रो बाई के साथ ट्रेकिंग करते करते फाइनली वाटरफॉल दूंड लिया और शायद से धर्वंपुर में ऐसा मजारा देखने को नहीं मिलेगा आप मिलेगा आप यहां पर आप आओ एक बार यहां से विल्टन हील इचे ही है बट डूंड गया ना हमें कॉमेंट मत करना कि लोकेंशन लोकेंशन मैं नहीं बताने वाला हुआ है वाटरफॉल बट यहां से प्रोपर दीख नहीं रहा है तो एक देंट रॉन पुड़ाते हैं भीचते हैं अ इसे यह हीडन लोकेशन है बट मजा आ गया भाई स्वाद आ गया जिन्गी में कि यह वाटरफॉल वाला और वहां पर भी एक है और उसकाइब से वहां पर भी हो गए हुआ हले आ गया जब वहां भी है लुड़ाव जच दो जड़े नहीं पर इस बधिर कीशने ड़ने कि चाहां भी है तो यहां पर बादे हैं पर बादे देल वहां देला हैं आने में पर भी है प्रेंपेशने ज़त्स कर दो कर दो कर दो कर दो दोस्तों यह रही पूरी घाटी और यह रही वाटरफॉल्स यह दूसरा वाला और ये नीचे गिरा यह भी है एक वाटरफॉल्स यह बड़ा है और यहां से थोड़े नीचे जाते ही दूसरा waterfall गिर रहा है यह वहां से भी गिर रहा है और वहां से भी गिर रहा है और साइट से नीचे यह रास्ता होगा यही रास्ता होगा वहां पर जाके अच्छे से explore कर सकते हैं बहुत बहत्रीन है वहां पे भी है आप देख सकते हो यह देखिए वाटरफॉल्स तो एक जेट यहां से गिर रहा है वाटरफॉल्स यहां से आप देख सकते हो और उपर वाला यह नजा रहा है यहां से पूरा केरला ही लग रहा है भाई इस नजा रहा है और यह अपने स्ट आप एक बार सुन्दिये वाटरफॉल का साउंड केसा लग रहा है यह जगा बढ़िया है विल्सन हील के एकजेट बाजू में है यह हिंटे रहा हूं तो देख लोगा बढ़ देना बढ़ेगा तो दोस्तों अभी फाइनली आ चुके हैं हमारे घर पर यहां पर हमारी यह रीवर है और यह अपना संकेत बाई है जो राइडर है जा सकते हो राइडर में ही है प्रोपर चोकडी पर ही है और अच्छा साथ भी बाया और बहुत मजा है और बड़ा अच्छा ट्रैकिंग भी था किन चार किलो मेटर गा तो चलिए बाई बाई मिलते हैं